common technical document that is the presentation of the new master files that is new drug applications to USFDA के बाद अब next version आया था updated version that is the ECD electronic common technical document कागच से होने वाली समस्याओं को सके storage को problems को से नपटने के लिए उसको resolve करने के लिए electronic format आया है तो उसी का एक introduction जानेंगे इस वीडियो के माद दें यूजिली नॉर्मली तीन तरह के submission होते थे इस पेपर नॉन वह भी एक पेपर है डाट इस new drug application and abbreviated new drug application and electronic submission with ECTD यह अभी तक तीन ही है और आज के time पर जो current 21st century हो उसमें ECTD को ही जादा तर प्रिफर किया जाता है क्योंकि यह totally paperless work है जितने भी उसके फाइदे हैं क्या उसकी जरूरते हैं वो सब understood है because क्योंकि अभी यह एक common example से समझें कि आप सभी जाते हैं कि पूरे ग्लोब को ही हमें greener and cleaner बनाना उसके लिए में paper को कम से कम स्तमाल करना है तो avoid cutting of the trees तो इसके लिए electronic format is the best alternative in option it carries the lesser and lesser space agency बिल्कुल सही बात है कोई भी pharmaceutical company at least 100 से जादा product market में होते हैं अब उनकी जितनी end files हैं DMF हैं CTD हैं ACTD हैं जितने भी हैं इसमें इतना कागज इस्तमाल होता है कि company के लिए रखना मुश्किल हो जाता है और ECTD में बढ़ी असानी से एक hard disk में ही सब कुछ complete हो जाएगा handling paper at applied task and quite subjective electronic submission give more accountability इस में ज्यादा परफेक्ट more faster and less laborious and less time consuming task को मिलता है फिर्थ more added advantages superior technology है and single application format है means अगर एक बार एक किसी कर particular medication के लिए common technical document तयार हो गया तो उसके सीरे format में बस copy paste कर देना है और न्यू थोड़े applications को लेना ले जाना जैसे उसको आप एक जस्ट कॉमन शब्दों में समझें कि हमें कुछ लेटर है किसी को पोस्ट करना होता था पहले तो हम cardboard पे लिखते थे फिर उसे पोस्ट करते थे फिर वो उस स्थान पर पहुंसता था and then यह सारी से बहुत टाइम लेती थी और सब पहुत लेकिन आज की डिट में महस्पांच मिट में हम एक इमेल लिखते हैं विदिन सेकेंट्स वो दूसरे परसन को मिल जाता है तो सेंपल यही इस अवाइड दी लेक्स एक्सपेंसेव इंटरनल प्रॉसेस और रिसीविंग एन आशीविंग एप्लिकेशन इसी टीडी को लेकर के दुनिया के सबसे बड़ी ताकतवर फार्मस्टिकल एजेंसी उस उनाटी स्टेट फूड और अडर्मिस्टेशन और यून में पेपर समिशन अभी भी चालू है लेकिन उसे इंकरेशन नहीं किया सकता है मतलब पहले ही आपको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट को सपोर्ट करना होगा जैसे अपनों कर देते हैं क्योंकि आपका पेपर पच जाएगा सेकेंड़ी यूरूपें अजेंसी ने हर साल जनवरी की जो तारीख है वो ECGD की सब्मिशन की अंतिम तारीख मानी जाती है So dear students let's have a quick review revision of the video सबसे पहले types of submission हनें 3 then उसके बाद the application means the importance and significance की why ECGD important है then advantages उसके बाद 3 declaration by US and European agencies So hope you wind the video fruitful thank you for watching